omshanti. आज हम कर रहे हैं 28 सितंबर की ईश्वर की रिकॉर्डिंग। परमात्मा चाहते हैं कि हम बैलेंस के द्वारा अपने जीवन में घर परिस्थिति में रह रहे हैं तो हम बैलेंस के द्वारा चलें और अपना जो जीवन है वो ब्लिसफुल जीवन का साक्षात्कार कराएँ औरों को, ताकि वो भी एक ब्लेसिंग के तरीके से हमें वापस आए, क्योंकि ये एक सेवा हो जाती है। तो परमात्मा कहते हैं बैलेंस द्वारा ब्लिसफुल जीवन का साक्षात्कार कराने वाले सर्व की ब्लेसिंग के पात्र भवा। अब सर्व से ब्लेसिंग कैसे मिलेगी? अगर हमारा जीवन बैलेंस में है, अगर हमारा जीवन ही परमात्मा का दिया हुआ जीवन साक्षात्कार अगर किसी को कराए कि ऐसे जी सकते हैं इस कलयुग में भी, तो परमात्मा कहते हैं बैलेंस सबसे बड़ी कला है। याद और सेवा का बैलेंस हो तो बाप की ब्लेसिंग मिलती रहेगी। सबसे पहली ब्लेसिंग परमात्मा की, क्योंकि हम नर्क को स्वर्ग बनाने में परमात्मा के साथ में मिल करके अपने आप को सुधार करके स्वर्ग में जाने लायक बना करके औरों के सामने सैंपल बन करके हम खड़े हो जाते हैं कि ऐसा जीवन भी कलयुग में जिया जा सकता है। हर बात के बैलेंस से सहज ही नंबर वन बन जाएँगे। हर बात के बैलेंस से सहज ही नंबर वन बन जाएँगे। बैलेंस क्या है? अपना सोच, बोल, कर्म, उठना, बैठना, खाना, पीना, परमात्मा के साथ में ध्यान लगाना, meditation करना, साथ में ज्ञान सुनना, ज्ञान के अनुसार चलना और फिर ज्ञान के अनुसार चल करके औरों को उसके अनुसार कैसे चलना है वो सिखाना। बैलेंस ही अनेक आत्माओं के आगे ब्लिसफुल जीवन का साक्षात्कार कराएगा। बैलेंस को सदा स्मृति में रखते हुए सर्व प्राप्तियों का अनुभव करते रहो तो स्वयं भी आगे बढ़ते रहेंगे और अन्य आत्माओं को भी आगे बढ़ाएँगे। बैलेंस को सदा स्मृति में रखते हुए। कई कई लोग क्या करते हैं, अगर आप देखो दुनिया में भी अगर आपके पास में पैसा नहीं है इतना, लेकिन आप ओवर स्पेंड कर देते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा क्रेडिट कार्ड लोन ले लेते हैं तो आप इम्बैलेंस हो जाते हैं लाइफ में, राइट? आपको लगता है अरे भैया नेक्स्ट पैसा कहाँ से आएगा, इतना ज़्यादा मैंने पैसा उठा लिया है, मैंने क्रेडिट में इतनी सारी चीज़ें ले ली हैं <clears throat> या तो मैंने लोन में इतनी सारी चीज़ें खरीद ली हैं, अब मैं इसका भुगतान कैसे करूँ? तो वो भी हो गया इम्बैलेंस। तो बोलते हैं ना चादर से ज़्यादा, चादर के बाहर अपने पैर ना जाने दीजिए, बिकॉज आप नहीं तो फिर कहीं ना कहीं नंगे हो जाएंगे। किस अनुसार? धन के अनुसार। तो इसी तरीके से सेवा में भी अगर हमारा बैलेंस नहीं है, अगर हम meditation इतना नहीं कर रहे हैं, अगर हमारे धारणा इतनी नहीं है लेकिन हम सेवा में कूद रहे हैं इधर उधर, तो एक समय ऐसा आएगा कि हमारे अंदर चिड़चिड़ापन आ जाएगा, हमारे अंदर इरिटेशन आ जाएगा, थकावट आ जाएगी, जिस कारण से वो बैलेंस इम्बैलेंस में आ जाएगा। फिर दुआ कमाने की जगह हम बदुआएं कमाना शुरू कर देते हैं। तो इरिटेशन होना, चिड़चिड़ापन आना, क्रोध आना, ये सारी चीज़ें हैं इम्बैलेंस की निशानी कि हमारा योग थोड़ा सा कम हो गया है और हम सेवा प्रति ज़्यादा लग चुके हैं। तो इसका मतलब है बैक स्टेप लो, रिचार्ज करो अपनी बैटरीज को, रिचार्ज करके फिर आगे बढ़ो। सो बैलेंस को सदा स्मृति में रखते हुए सर्व प्राप्तियों का अनुभव करते रहो।
तो स्वयं भी आगे बढ़ते रहेंगे और अन्य आत्माओं को भी आगे बढ़ाएँगे, नहीं तो हम अन्य आत्माओं को पीछे खींचना शुरू कर देते हैं नेगेटिविटी की तरफ। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। हर चीज़ में ये बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। धन में भी बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, सेहत में भी बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा मसालेदार खाना खाएंगे, बहुत ज़्यादा तेल वाला खाना खाएंगे तो आपको पता क्या होगा, इम्बैलेंस, एनर्जी कम आउटपुट मिलेगा, काम करने में मन कम लगेगा, असर पड़ेगा हर चीज़ पर। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी है spirituality में भी, और ये चीज़ें सिखाई जाती हैं brahmakumaris में। omshanti के साथ।